Hello everyone, welcome back to helloscholar. आपने बहुत सारे बैंक्स के बारे में सुना होगा, जैसे private banks, government banks, Paytm, sorry payment banks, और उसी तरीके से होते हैं Regional Rural Banks. जैसे इनका नाम है Regional Rural Bank, वैसा ही इनका काम है और वैसे ही एस्टैब्लिश करे जाते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे हेडक्वार्टर्स के बारे में, इनके स्पॉन्सर बैंक के बारे में और ये कब एस्टैब्लिश किए गए। तो Regional Rural Bank जो होते हैं ना, वो होते हैं स्केड्यूल कमर्शियल बैंक, जो कि रीजनल लेवल पर ऑपरेट करते हैं और सबसे पहले इनको एस्टैब्लिश किया गया था सेकेंड अक्टूबर 1975। फर्स्ट जनवरी 2022 तक अगर हम देखें तो तब तक 43 Regional Rural Banks हैं, जिनका कि बेसिक का बेसिक सा काम ये है कि बेसिक बैंकिंग फैसिलिटी जो है वो, फाइनेंशियल सर्विसेज जो है वो बिल्कुल बेसिक वो प्रोवाइड करी जाए रूरल एरियाज़ में। ठीक है, कहाँ पर? रूरल एरियाज़ में। अब क्यों ज़रूरत थी भैया? तो बच्चों रूरल एरिया में ना उस टाइम पे, जिस टाइम पे ये बनाया गया था, रूरल Regional Rural Bank का कॉन्सेप्ट लेकर आया गया था, उस टाइम पे 70% जो हमारी पॉपुलेशन थी वो रहती थी रूरल एरियाज़ में। अब उनको मेन स्ट्रीम में, इकोनॉमिक मेन स्ट्रीम में लेकर आना है। अब उनको कैसे लेकर आया जाए? अब इतनी जल्दी पॉसिबल भी नहीं है, तो कैसे लेकर आया जाए? तो नरसिम्हा कमेटी बनवाई गई थी, Narasimha committee group by the Indira Gandhi's government. फिर उन्होंने ये रिकमेंडेशन दिया था कि Regional Rural Banks जो हैं वो बनाओ, इससे लोगों का इकोनॉमिक मेन स्ट्रीम में इंक्लूजन जो है वो बढ़ जाएगा। फिर ऑर्डिनेंस पास किया जाता है 26 सितंबर 1975 को और RRB एक्ट पास किया जाता है, Regional Rural Bank Act 1976, ताकि Regional Rural Banks जो है वो बनाए जा सकें, जिनका कि काम क्या होगा कि बैंकिंग क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करना है एग्रीकल्चर के लिए और अदर रूरल सेक्टर्स के लिए। वो सेक्टर्स जो कि रूरल, जो रूरल इंडिया है या किसी रूरल कोई भी रूरल प्लेस है, वहाँ पर एक्टिविटीज़ होती है, जैसे कि डेयरी एक्टिविटी रूरल एरिया में बहुत ज़्यादा होती है, एग्रीकल्चर एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, है ना। तो इन सब के लिए क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करना इनका काम था। तो फिर पांच रूरल Regional Rural Banks या RRBs जो हैं वो सेटअप किए जाते हैं सेकेंड अक्टूबर 1975 में। 1975 में क्या होता है, सेकेंड अक्टूबर को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? गांधी जयंती, राइट। तो पांच रूरल, Regional Rural Banks जो है RRBs बनाए जाते हैं सेकेंड अक्टूबर 1975 में। अब हम देखेंगे कि ये कहाँ कहाँ पर सेटअप करते हैं। जो सबसे पहला बैंक था RRB, वो सेटअप किया गया था, उसका नाम ही था प्रथम बैंक और उसका जो हेड ऑफिस है, हेड क्वार्टर है, वो मुराबाद, सॉरी मुरादाबाद यूपी में था। इसकी जो स्टार्टिंग कैपिटल थी वो थी 5 करोड़, उसके साथ ये बैंक जो है वो सेटअप किया गया। इसको स्पॉन्सर किया गया था सिंडिकेट बैंक ने। अच्छा, जो Regional Rural Bank होता है ना, RRB होता है, उसका एक स्पॉन्सर्ड बैंक होता है, एक बैंक होता है जो उसको स्पॉन्सर करता है, ठीक है।
फिर बाकी जो चार बैंक्स है ना, वो सेटअप कहाँ पे, वो कहाँ पे ओपन करे गए थे? मंडला, वेस्ट मल, मालदा, वेस्ट बंगाल, गौर ग्रामीण बैंक, जो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का सबसे पहला सबसे पहला Regional Rural Bank था ईस्टर्न इंडिया का। तो ये ये जो पॉइंट है वो इम्पोर्टेंट हो जाता है, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। जो Regional Rural Bank होता है ना, उसमें शेयर्स का रेशियो होता है। अब शेयर्स जो है वो तीन लोगों में डिवाइड होते हैं, central government, state government and sponsored bank. Bank जो स्पॉन्सर करता है उस आरआरबी को। सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है फिफ्टी परसेंट, स्टेट गवर्नमेंट का होता है फिफ्टीन परसेंट और स्पॉन्सर्ड जो बैंक जो है वो स्पॉन्सर करता है उसका होता है थर्टी फाइव परसेंट का शेयर। तो ये तीन जो है वो शेयर जो वो शेयर जो है वो होल्ड करते हैं किसी भी आरआरबी में, Regional Rural Bank में। चलिए अब मैं आपको लेके चलती हूँ Headquarters पे। सबसे पहले हम स्टेट वाइज पढ़ेंगे। सबसे पहला स्टेट है आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश में बैंक का ये जो बैंक है ये सारे आरआरबीज हैं। आंध्र प्रदेश ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है। आप जो भी आरआरबीज होंगे ना उनके सामने आप ये देखोगे ग्रामीण बैंक, ग्रामीण विकास बैंक, यही सब लगता है उनके पीछे। आंध्र प्रदेश ग्रामीण विकास बैंक इसको स्टैब्लिश किया गया था 2006 में। इसका हेडक्वार्टर है वारंगल तेलंगाना में और इसको स्पॉन्सर कौन करता है? S B I, State Bank of India. Andhra Pragati Grameen bank, इसको भी 2006 में इस्टेब्लिश किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? कडप्पा, आंध्र प्रदेश और इसको स्पॉन्सर करता है कैनरा बैंक। फिर आता है चैतन्य गोदावरी ग्रामीण बैंक, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 2006 में, 2006 में। इसको स्पॉन्सर करता है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और इसका हेडक्वार्टर है गुंटूर, आंध्र प्रदेश। सप्तगिरी ग्रामीण बैंक, इसको भी एस्टैब्लिश किया गया था 2006 में। इसका हेडक्वार्टर है चित्तूर, चित्तौर, आंध्र प्रदेश और इसको स्पॉन्सर करता है इंडियन बैंक, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले स्टेट की तरफ जो है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में सिर्फ एक आरआरबी है जिसका नाम है अरुणाचल प्रदेश रूरल बैंक, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 1983 में। इसका हेडक्वार्टर है ईटानगर, अरुणाचल प्रदेश और इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। फिर हम आ जाते हैं असम पे। असम में जो आरआरबी है उसका भी नाम यही है, असम ग्रामीण विकास बैंक। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2006 में। इसको स्पॉन्सर करता है पीएनबी और इसका हेडक्वार्टर है गुवाहाटी, असम में।
अब हम आ जाते हैं बिहार में। बिहार बड़ा चर्चा में रहता है। बिहार में आ जाते हैं। बिहार में कौन कौन से बैंक हैं? दो बैंक हैं। पहला है दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक, जिसको इस्टेब्लिश किया गया था 2019 में। इसको स्पॉन्सर करता है अगेन पंजाब नेशनल बैंक और इसका हेडक्वार्टर है बिहार की कैपिटल पटना में। दूसरा है उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक। उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक, इसका हेडक्वार्टर है मुजफ्फरपुर इंडिया, मुजफ्फरनगर नहीं, मुजफ्फरपुर इंडिया। इसको इस्टेब्लिश किया गया था 2008 में और इसको स्पॉन्सर करता है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। अब बच्चों आ जाओ छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ बैंक का जो आरआरबी है उसका नाम है छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक। इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर है रायपुर में और इसको इस्टेब्लिश किया गया था 2013 में। ठीक है, कब इस्टेब्लिश किया गया था? 2013 में। अब आ जाओ बच्चों गुजरात में। गुजरात में बड़ौदा में बैंक है, बड़ौदा में, वडोदरा में बैंक है जिसका नाम क्या है? बड़ौदा गुजरात ग्रामीण बैंक। ठीक है, हेडक्वार्टर इसका कहाँ है? बड़ौदा। और उसको स्पॉन्सर वडोदरा में है और उसको स्पॉन्सर कौन करता है? बैंक ऑफ बड़ौदा। इसको स्टैब्लिश किया गया था 2019 में। एक और बैंक है गुजरात में आरआरबी, उसका नाम है सौराष्ट्र ग्रामीण बैंक। इसको स्टैब्लिश किया गया था 1978 में। इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और हेडक्वार्टर है इसका राजकोट में। कहाँ पर? राजकोट में। फिर हम आ जाते हैं हरियाणा में। हरियाणा में बैंक का नाम है सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक। इसको स्टैब्लिश किया जाता है 2013 में। इसका हेडक्वार्टर है रोहतक हरियाणा में और इसको स्पॉन्सर करता है पंजाब नेशनल बैंक। अब आ जाओ बच्चों हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में जो बैंक है उसका नाम है हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक। इसको स्टैब्लिश किया गया था थर्टीन, टू थाउजेंड थर्टीन में और इसका हेडक्वार्टर है मंडी हिमाचल प्रदेश में और इसको स्पॉन्सर करता है पंजाब नेशनल बैंक। कौन सा bank? PNB, Punjab national bank. ठीक है, अब आ जाओ बच्चों जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू कश्मीर में जो आरआरबी है उसका नाम है इलाकुआई देहाती बैंक। देहाती का मतलब होता है गांव, देहात का मतलब होता है गांव। इलाकुई देहात बैंक जिसको स्टैब्लिश किया गया था 1979 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। ठीक है, अब हम आते हैं जम्मू कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी है, इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। एक और ग्रामीण बैंक है यानी Regional Rural Bank है जिसका नाम है जम्मू एंड कश्मीर ग्रामीण बैंक, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 2009 में। उसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जम्मू, जम्मू एंड कश्मीर में, जिसको कि स्पॉन्सर करता है जम्मू कश्मीर बैंक। फिर आ जाओ बच्चों झारखंड।
झारखंड में जो बैंक है उसका नाम, झारखंड में दो आर आर बीज़ हैं, और सॉरी झारखंड में एक आरआरबी है जिसका नाम है झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है रांची में। इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और इसको स्टैब्लिश किया गया था 2019 में। कर्नाटका, कर्नाटका ग्रामीण बैंक, कर्नाटका ग्रामीण बैंक को स्पॉन्सर करता है कैनरा बैंक और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बल्लारी कर्नाटका में। इसको स्टैब्लिश किया गया था 2019 में। कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक जो एक आरआरबी है, पहला है कर्नाटका ग्रामीण बैंक और दूसरा है कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक। इसका हेडक्वार्टर है धारवाड़ कर्नाटका में। इसको स्पॉन्सर करता है कैनरा बैंक और इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2005 में। कब एस्टैब्लिश किया गया था? 2005 में। अब आ जाओ बच्चों केरला। केरला के बैंक का नाम क्या है? केरला के आरआरबी का नाम है केरला ग्रामीण बैंक। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2013 में और इसका हेडक्वार्टर है मल्लापुरम केरला में, जिसको स्पॉन्सर किया गया था केरला कैनरा बैंक के द्वारा। अब मध्य प्रदेश में आ जाते हैं, हार्ट ऑफ इंडिया। मध्य प्रदेश में कितने बैंक है? दो बैंक है आरआरबी। पहला है मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक जिसको स्पॉन्सर करता है बैंक ऑफ इंडिया और इसका हेडक्वार्टर है इंदौर में। उसको स्टैब्लिश किया गया था 2019 में। दूसरा बैंक, दूसरा आरआरबी जो मध्य प्रदेश में ही है, इसका नाम है मध्यांचल ग्रामीण बैंक। इसको स्पॉन्सर करता है हमारा एसबीआई और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है सागर मध्य प्रदेश में। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2012 में। महाराष्ट्र, गुजरात, गुजरात के पास है ना महाराष्ट्र। महाराष्ट्र ग्रामीण बैंक, इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2008 में। इसको स्पॉन्सर करता है बैंक ऑफ महाराष्ट्र और इसका हेडक्वार्टर है औरंगाबाद इंडिया। महाराष्ट्र में एक और आरआरबी है जिसका नाम है विदर्भा कोंकण ग्रामीण बैंक, जिसको एस्टैब्लिश किया गया था 2013 में। इसका हेडक्वार्टर है नागपुर में और इसको स्पॉन्सर करता है बैंक ऑफ इंडिया। कौन स्पॉन्सर करता है? Bank of India. Manipur, आज और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में मणिपुर, मणिपुर का बैंक का नाम क्या है? मणिपुर रूरल बैंक। इसको स्टैब्लिश किया गया था 1981 में। इसका हेडक्वार्टर है इम्फल मणिपुर में और इसको स्पॉन्सर करता है PNB, Punjab national bank. Meghalaya, Meghalaya में जो आरआरबी है उसका नाम है मेघालय रूरल बैंक। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1981 में। हेडक्वार्टर is in Shillong और स्पॉन्सर करता है SBI, State Bank of India. Mizoram, Mizoram में जो बैंक है उसका नाम है मिजोरम रूरल बैंक, जिसको एस्टैब्लिश किया गया था नाइनटीन थर्टी, 1983 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ऐजवाल मिजोरम में और इसको स्पॉन्सर करता है SBI, State Bank of India.
नागालैंड, नागालैंड में जो बैंक है उसको भी एसबीआई ही स्पॉन्सर करता है। उसका नाम है नागालैंड रूरल बैंक, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 1983 में और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोहिमा में है। अब हम आ जाते हैं ओडिशा। ओडिशा में जो बैंक है उसका नाम है ओडिशा ग्राम्य बैंक। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है भुवनेश्वर इंडिया में। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2013 में और इसको स्पॉन्सर करता है Indian Overseas Bank. Indian Overseas Bank, हमने इंडियन ओवरसीज़ बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे बच्चों? इंडियन ओवरसीज़ बैंक का हेडक्वार्टर है चेन्नई में। चलिए, लेकिन ओडिशा ग्राम्य बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? भुवनेश्वर इंडिया में। उत्कल ग्रामीण बैंक, उत्कल ग्रामीण बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो है बोलांगीर इंडिया में। 2012 में इसका स्टैब्लिश किया गया था। इसको स्पॉन्सर करता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई। अब आ जाओ बच्चों पुडुचेरी में। पुडुचेरी क्या है? पुडुचेरी एक यूनियन टेरिटरी है। यस, पुडुचेरी एक यूनियन टेरिटरी है। पुडुचेरी में जो बैंक है उसका नाम है पुडुवई भारतीयार ग्राम्य बैंक। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2008 में। हेडक्वार्टर है पुडुचेरी में और इसको स्पॉन्सर करता है इंडियन बैंक। पंजाब बैंक का नाम है पंजाब ग्रामीण बैंक। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2019 में। इसका हेडक्वार्टर है पंजाब में कपूरथला में और इसको स्पॉन्सर करता है पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी। ठीक है, अब आ जाओ बच्चों राजस्थान में, colourful country, colourful state of our country. बहुत ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल से कलर्स हमें देखने को मिलते हैं। हवा महल यहाँ पर है, राइट, जयपुर है यहाँ पर, बहुत सारे बहुत सारे फेमस जो टूरिस्ट स्पॉट है वो है यहाँ पर। एजुकेशन हब जिसको हम जानते हैं कोटा के नाम से, वो भी है राजस्थान में। तो राजस्थान में जो दो ग्रामीण बैंक है उनका नाम क्या है? राजस्थान मरुधारा ग्रामीण बैंक, ठीक है, इसको स्टैब्लिश किया गया था 2014 में। हेडक्वार्टर इसका जोधपुर में और उसको स्पॉन्सर करता है एसबीआई। कौन सा बैंक स्पॉन्सर करता है? SBI, State Bank of India. दूसरा जो आरआरबी है राजस्थान में उसका नाम क्या है? बड़ौदा राजस्थान क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। इसको स्टैब्लिश किया जाता है 2013 में। इसका हेडक्वार्टर है अजमेर में और इसको स्पॉन्सर करता है बैंक ऑफ बड़ौदा, क्योंकि इसके आगे नाम के आगे भी बड़ौदा राजस्थान क्षेत्र बैंक, क्षेत्र ग्रामीण बैंक लिखा है, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि इसका स्पॉन्सर बैंक जो है वो क्या है, बैंक ऑफ बड़ौदा। अब आ जाओ बच्चों तमिलनाडु में।
तमिलनाडु में जो आरआरबी है उसका नाम है तमिलनाडु ग्राम्य बैंक, ग्राम, ग्रामा बैंक। तमिलनाडु ग्रामा बैंक को एस्टैब्लिश किया गया था 2019 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है सलीम, तमिलनाडु, और इसको स्पॉन्सर करता है इंडियन बैंक। कौन सा बैंक? Indian bank. अब आ जाओ बच्चों तेलंगाना में। तेलंगाना में जो बैंक है उसको स्पॉन्सर करता है तेलंगाना ग्रामीण बैंक। सॉरी, जो तेलंगाना में बैंक है उसका नाम है तेलंगाना ग्रामीण बैंक। उसको स्पॉन्सर करता है हमारा State Bank of India. Headquarter is in Hyderabad, Telangana. Establish किया गया था 2014 में। कहाँ पर? हैदराबाद, तेलंगाना में इसका हेडक्वार्टर है। त्रिपुरा, त्रिपुरा में दो बैंक है। एक है त्रिपुरा ग्रामीण बैंक जिसको एस्टैब्लिश किया गया था टू, जिसको एस्टैब्लिश किया गया था 1976 में। इसको जो स्पॉन्सर करता है उस बैंक का नाम है PNB, that is Punjab National Bank. इसका जो हेडक्वार्टर है वो है अगरतला। कहाँ पर? अगरतला। दूसरा जो आरआरबी है यहाँ पर उसका नाम क्या है? <coughs> उसका नाम है आर्यवर्त बैंक, जिसको कि जिसका जो स्पॉन्सर बैंक है वो है बैंक ऑफ इंडिया। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2019 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है लखनऊ, उत्तर प्रदेश, और ये बैंक है उत्तर प्रदेश का। नेक्स्ट उत्तर प्रदेश का जो आरआरबी है उसका नाम है बड़ौदा यूपी बैंक। अब बड़ौदा यूपी बैंक से तो आप बता ही सकते हो कि कौन सा स्पॉन्सर बैंक है इसका। इसका स्पॉन्सर बैंक है बैंक ऑफ बड़ौदा, इसको स्पॉन्सर करता है। इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2020 में। इसका हेडक्वार्टर है अयोध्या, उत्तर प्रदेश में, जहाँ पे बाबरी मस्जिद केस हुआ था, राइट। नेक्स्ट जो हमारा आरआरबी हमें यूपी में देखने को मिलता है वो है प्रथम यूपी ग्रामीण बैंक, जिसको कि एस्टैब्लिश किया गया था 2019 में मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश। इसको स्पॉन्सर करता है Punjab National Bank of India, right. Punjab National Bank इसको स्पॉन्सर करता है। नेक्स्ट is our Uttarakhand, बहुत प्यारे प्यारा सा हमारा स्टेट है। इसमें दो बैंक, इसमें जो बैंक है उसका नाम क्या है? उत्तराखंड ग्रामीण बैंक। क्या नाम है इस बैंक का? उत्तराखंड ग्रामीण बैंक, आरआरबी है उत्तरा, उत्तराखंड का। इसको स्पॉन्सर करता है हमारा एसबीआई। इसका हेडक्वार्टर है देहरादून, उत्तराखंड में। इसको स्टैब्लिश किया गया था 2012 में, यानी कि आज से 10 साल पहले। अब हम आ जाते हैं वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में एक ग्रामीण बैंक है। वेस्ट बंगाल में तीन ग्रामीण बैंक देखने को मिलते हैं, जिसका कि नाम है बंगिया ग्रामीण विकास बैंक। बंगिया ग्रामीण विकास बैंक इसको एस्टैब्लिश किया गया था 2007 में। इसको स्पॉन्सर करता है पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है बरहमपुर, वेस्ट बंगाल में।
दूसरा एक आरआरबी हमें वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है, उसका नाम है पश्चिम बंगा ग्रामीण बैंक, ठीक है, जिसको एस्टैब्लिश किया गया था 2007 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है होरा वेस्ट बंगाल और इसको स्पॉन्सर करता है हमारा UCO bank. Next is Uttar Banga क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, इसको स्टैब्लिश किया जाता है 1977 में, इसका हेडक्वार्टर है कूच बेहर वेस्ट बंगाल में और इसको स्पॉन्सर करता है हमारा सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। तो बच्चों ये थे आपके स्टेट वाइज आरआरबी, उसका establishment year plus headquarter, bank का नाम और उसको कौन स्पॉन्सर करता है। So I hope you guys like the session. Kindly like, share, comment and subscribe to our channel. Join our Telegram channel for the latest job vacancy updates, current affair PDFs and exam related content. Thank you everyone.